बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर एक बड़ी खबर है आप सभी के लिए और कहीं ना कहीं एक जब हम नई शिक्षक भर्ती की बात करते हैं, उसके इंतज़ार में जो प्रशिक्षु ऐसे में जो अभ्यर्थी ऐसे में तैयारी कर रहे हैं, उनको कहीं ना कहीं निराश करने वाली एक खबर है। आप देख पा रहे होंगे कि सेवानिवृत्त शिक्षकों को स्कूल लौटाने की तैयारी, इसका मतलब आप अब ऐसे में समझ चुके होंगे। यहाँ पर हम आपको बता दें, ये प्रयागराज से आपका न्यूज़ जो है ये प्रकाशित हुआ है। इसमें आप देख पा रहे होंगे कि परिषदीय स्कूलों से सेवानिवृत्त यानी कि रिटायर हो चुके शिक्षकों को दोबारा विद्यालय में तैनात करने पर मंथन चल रहा है। वह पढ़ाई में पिछड़ने वाले विद्यार्थियों के बौद्धिक स्तर को सुधारने में सहयोग करेंगे और इनको तैनाती उन विद्यालयों में होगी जो एकल हैं। ऐसे में ये बात बताई गई है। हम आपको बता दें, यहाँ पर कहीं ना कहीं एक सवाल ये खड़ा होता है कि जो ऐसे में नए नए अभ्यर्थी हैं, जो नए में ऐसे जो बच्चे हैं, जो प्रशिक्षु हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, वो अगर जो भावी शिक्षक शिक्षिका है वो अगर स्कूल में जाते हैं तो क्या ऐसे में वो जो भी बौद्धिक स्तर है बच्चों का उसमें सुधारने में क्या वो मदद नहीं करेंगे? उन्होंने आखिर बीएड या बीटीसी या डीएलएड आखिर उनसे क्यों करवाया गया, उन्होंने आखिर वो कोर्सेज क्यों किए? ये कहीं ना कहीं सरकार पर यह सवाल ऐसे में खड़ा करता है। बाकी आप यहाँ पर डिटेल में पढ़ पा रहे होंगे। लिखा है, नियमित रूप से कहीं और संबद्ध ना हो, ये बात बताई गई है। बेसिक शिक्षा के डायरेक्टर के साथ 45 शिक्षाविदों ने गूगल मीट पर रखे विचार। अब ये जो शिक्षाविद हैं आपके यहाँ पर, वो ऐसे विचार जो है उनके द्वारा रखे गए हैं और सरकार को कहीं ना कहीं ये सजेशन दिया गया है कि आप ये करिए जो सेवानिवृत्त हो चुके हैं, मतलब यहाँ पर जो युवा है वो बेरोज़गार है, वो रोज़गार की तलाश में है और जो रिटायर हो चुके हैं साठ पैंसठ के बाद में उन्हें फिर से नौकरी पर रखने की बात की जा रही है। आप कमेंट सेक्शन में अपने विचार ज़रूर रखिएगा और ये हर एक जो भी बच्चे ऐसे में तैयारी कर रहे हैं, वीडियो सभी तक जाना चाहिए। कहीं ना कहीं आवाज़ उठानी ही होगी, तभी एक नई शिक्षक भर्ती हमें देखने को मिलेगी। अपने सुझाव कमेंट सेक्शन में मेंशन करें।